Hello friends, welcome back to Pooja craft and fashion point. मैं हूं पूजा और आज हम बनाएंगे रिमोट का कवर बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए देख लेते हैं रिमोट का नाप। इसकी लंबाई सात इंच है और चौड़ाई इसकी दो इंच है। तो इसे हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। इसे आप घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हो। ये देखिए, ये कॉटन का कपड़ा मैंने लिया है और इसके नीचे मैंने फ्यूजिंग पेपर, जो चिपकाने वाला पेपर होता है, वो मैंने चिपका लिया है, जिससे थोड़ा थिक हो जाए। मेरा कपड़ा पतला था इसलिए मैंने फ्यूजिंग पेपर लगा लिया है। अगर आपका कपड़ा मोटा है तो चाहे आप रहने भी दें, ना लगाए। तो इसकी कपड़े की लंबाई टोटल साढ़े नौ इंच है और चौड़ाई इसकी साढ़े छः इंच है। तो हम क्या करेंगे, इसे बीच में से हम फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद एक हमें ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक सीट लेनी है। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और इसकी चौड़ाई हम सवा तीन इंच रखेंगे। जितनी हमारी कपड़े की फोल्ड करके चौड़ाई होगी इतनी ही चौड़ाई हम इसकी रखेंगे। और इसकी लंबाई हम सात इंच रखेंगे। देखिए, ये इसकी चौड़ाई है सवा तीन इंच और लंबाई हम सात इंच रखेंगे, जितना कि हमारा रिमोट है। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये लेस है, ये लेस हम इस पर चारों तरफ लगाएंगे और बनाएंगे एक डिजाइनर रिमोट का कवर। पहले हम इस पर तीन साइड में सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि ये कपड़ा हमारा खुले नहीं। उसके बाद हम आगे का प्रोसीजर देखेंगे। सिलाई लगा ली हमने। अब हम इसे बीच से फोल्ड करके इसमें गोलाई दे देंगे। चाहे आप चकोर भी रख सकते हैं, मैं गोलाई दे रही हूँ। अब हम इस पे जो हमारी ट्रांसपेरेंट सीट है उसके एक साइड में अपनी लेस अटैच कर लेंगे। जिधर हम रिमोट मतलब जिधर से हम रिमोट डालेंगे इसे हम ओपन रखेंगे, उधर हम इसमें लेस अटैच कर लेंगे। अब हम ट्रांसपेरेंट सीट को ऊपर रख के फैब्रिक के और इस पे भी हम लेस अटैच कर लेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये हमने लगा लिया है। जहाँ तक हमारी है इसे हम काट कर, लेस को काट कर और फोल्ड कर लेंगे। अंदर की साइड में फोल्ड करके हमने इस पर सिलाई लगा दी है। अब हमें कुछ नहीं करना, बस हम इसे पलट के और इस पर एक सिलाई ऊपर से लगा देंगे, जिससे कि हमारी ये एक पाइपिंग की तरह मतलब बन जाए। जैसे हम पाइपिंग लगाते हैं वैसे ही हमारी ये बन जाएगी तैयार होने पर।
ये देखिए, ये हो गया है तैयार। इसे हमने अंदर की साइड में फोल्ड करके सिलाई लगानी है। बहुत जल्दी ये बनकर तैयार हो जाएगा। पाइपिंग हमने लगा ली है, यानी कि रिबन अटैच कर लिया हमने इस पर। अब हम इसमें आपको रिमोट डाल के दिखाएंगे। देखिए, जो इसका जिधर बल्ब होता है, यानी कि रिमोट का सीधी साइड इसमें नीचे की तरफ रखनी है और ऊपर वाली साइड मतलब उल्टी साइड ऊपर। अब हम यहाँ क्या करेंगे, हम टिच बटन यहाँ लगाएंगे दो इसके मुंह पे। आप चाहे तो वेलक्रो भी लगा सकते हैं, मेरे पास फ़िलहाल वो है नहीं तो मैं टिच बटन लगाऊंगी। इसमें दो टिच बटन हम इसमें अटैच कर देंगे सुई की हेल्प से। ये देखिए, सुई की हेल्प से मैं इसमें ये दोनों टाँक लूँगी। ये देखिए, लग गया है और अब हो गया है ये बंद। अब हम क्या करेंगे, इस पे एक बो बनाकर लगाएंगे। तो हमने छः इंच का लेस की एक टुकड़ा ले लिया है लेस का, और इसे दोनों साइड से बिल्कुल बीच से फोल्ड कर लेंगे दोनों साइड से, और इसमें हम कच्ची सिलाई लगा देंगे सुई से। देखिए, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है बिल्कुल वैसे ही आप फोल्ड करिएगा। और इसे धागे को हम खींच के इस पे ऊपर धागा लपेट के एक बो तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है, ऐसे आप कपड़े का भी बना सकते हो। बो हमारा बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऊपर की फिनिशिंग के लिए एक पट्टी लेंगे दो इंच की, यही मतलब जो हमने लेस लिया है रिबन या लेस, और इसे हम बीच में से फोल्ड करके इसमें भी हम सुई से सिलाई लगा लेंगे और इसकी सिलाई को हम पीछे की तरफ प्रेस कर लेंगे। देखिए, ये सिलाई जो है ये हमने प्रेस करके बिल्कुल सेंटर में ले लिया है और इसको भी हम फोल्ड करके इस पे लपेट देंगे और सिलाई लगा देंगे। सुई से हम इस पे टाँके लगा के इसे अटैच कर लेंगे, जिससे कि ये बिल्कुल फिनिश लुक दिखाई दे इसका, बहुत अच्छा लगे ये मतलब लगने के बाद। बहुत ही जल्दी और आसानी से डिज़ाइनर रिमोट कवर आपका बनकर तैयार हो जाएगा।
वो हमारा तैयार हो गया है। अब हम इस पर अटैच कर देंगे इसको यहाँ पर। देखिए ये तैयार हो गया हमारा, ये हमने बंद कर लिया और ये है इसका फाइनल लुक। और ऐसा ही हमने एक और बनाया, उस पर मैंने ये साटन के रिबन का फ्लावर बना के लगाया हुआ है। देखिए कितना सुंदर हमारे Remote Cover बने हैं, और वो बिल, बिल्कुल फ्री में, घर की बची हुई चीज़ों से, कुछ भी हमें बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे Remote Cover. आप भी इन्हें ज़रूर बनाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।